सारी मम्यों के यही देंशन होती है कि बच्चे का पेड़ जी इतना है नो उसमें सारी सबजियां मैं कैसे add करते हूं तो सबसे पहले मैंने हैंक कर लिया है उसमें डाल दी है बीट रूट और अनियन और कैप्सिकम इन सारी सबजियों को मैंने लिया है आपके पास और वी सबजी हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं फलाल मेरे पास यही था तो मैंने थोड़ी सी डाल दी है धनिया पाउडर, लाल मिश पाउडर, एंड गर्म मसाला और नमक सारी जीजो को अच्छे से कर लिया है तो काफी थिक टेक्शर और स्टफिंग तयार हो चुकी है तो यहां पाराथा बेलेंगे उसमें स्टफ्ट कर देंगे अपनी स्टफिंग स्टफिंग जो रैडी हुई है आप देख सकते हैं यह कितनी थेक है यह पाराथा बेले में मुझे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आईगी तो आप भी अपनी करड को इतना ही थिक रखें तो पाराथा यह बिलकर हो चुका है रैडी तो तवे को गरम करने रख दिया था अब दोनों तरफ से अच्छे से इस पे घी लगाया है और घी लगाने के बाद पाराथा हो गया तयार तो आपको फाइनल लोक पराथे का दिखाते हैं जैसा उपड़ से है न अंदर से एकदम पिंक निकल के है तो खाओ पियो मसे करो बाई